Hello friends, welcome to my channel attractive corner. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही प्यारा सा सोफे का कवर, जो कि बहुत ही इजी मेथड से बताया है मैंने। इसका फुल कटिंग स्टिचिंग का वीडियो है ये। ये मैंने स्पॉन्ज लिया है, ये एक सोफे की गद्दी मान लीजिएगा और जो ये वाइट पेपर है इसको मेन सोफे का फैब्रिक मान लीजिएगा। तो जो ये स्पॉन्ज है मेरे पास, इसकी लंबाई है चार इंच और इसकी चौड़ाई है तीन इंच। इस तरह से पेपर पे ड्रॉ कर लेना है। मान लीजिए ये आपके सोफे की गद्दी है। इस तरह से पूरे एक साइड से लेके दूसरे साइड तक हमें मेज़र कर लेना है और बीच में यहाँ इलास्टिक फिट कर देनी है। बस यही समझाना था मुझे इस स्पॉन्ज के ज़रिए आपको। चार इंच इसकी लंबाई थी, तीन इंच चौड़ाई थी। तो जहाँ से एक साइड से लेके इंची टेप पूरा राउंड किया है, इतना आप गद्दी के हिसाब से अपने मेज़र कर लेना। लंबाई चार थी तो टोटल नौ निकली है और जब चौड़ाई तीन थी तो पूरी आठ निकली है। ये हो गई नौ पूरी लेंथ और चौड़ाई थी तीन इंच। ये है तीन इंच चौड़ाई। तो हमें एक साइड के पूरे जहाँ लास्टिक फिट करना है वहाँ से लेना है, तो हमारी एक से आठ पूरी निकल जाएगी, टोटल आठ इंच की चौड़ाई निकल जाएगी। और जो साइड वाले आएंगे पोर्शन उसमें इलास्टिक फिट कर देना, बस बस ये करना था। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब चारों कॉर्नर बना लेने हैं। ये डेमो है, मेन फैब्रिक में मेरा सात इंच आ गया था। ये अगर गद्दी बड़ी हो तो आप दस इंच तक भी ले सकते हो। ये जस्ट एक डेमो है। इस तरह से हमें कट कर लेना है। चारों पार्ट कट करने के बाद हमें इस तरह से गद्दी रख देनी है और चारों कपड़े को इस तरह से एल शेप में सिलते हुए इस तरह से फोल्ड कर देना है। फोल्ड हो जाएगा, आप सिल लोगे तो बास्केट जैसा बन जाएगा और चारों तरफ से अच्छी क्वालिटी की इलास्टिक फिट कर दीजिएगा। बस ये वाली इलास्टिक इस तरह से पतली ले लीजिएगा, फ्लैट जो आती है, और बस इस तरह से चारों तरफ से सिल लेना है इसको। सिल के इलास्टिक डाल देनी है बस। इस तरह से कॉर्नर से कॉर्नर जोड़ते हुए सिलाई कर देनी है। डबल सिलाई कर लीजिएगा आप लोग। इस तरह से ये कंप्लीट बास्केट बन जाएगी। इस तरह से चारों कॉर्नर जॉइंट कर दीजिएगा जो एल शेप में काटा है।
इस तरह से सलवार का जैसे नेफा मोड़ते हैं, उस तरह से हमें, और ये है इसका फॉर्मूला। मैंने दस इंच एक्स्ट्रा जोड़ दिया है। ये हमारी सोफ़े की गद्दी और ये है कपड़ा। फ्रेंड्स, अगर आपको फॉर्मूला ना समझ में आए तो कोई परेशानी की बात नहीं है। मेरे गद्दी की लंबाई टोटल बाईस इंच थी और चौड़ाई उसकी चार इंच थी तो चार चार आठ हो जाता है। आठ में बाईस जोड़ दीजिएगा, फिर उसमें दस इंच एक्स्ट्रा कर देना। आप फॉर्मूला देखोगे आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। जैसे मैंने स्पॉन्ज में डेमो दिया था, सेम मैंने गद्दी में वैसे ही बताया है। इसके एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक देखिएगा आप, पूरा ये बैक साइड है इसका। मैं फ्रंट साइड से ऐसे नाप रही थी आपको जस्ट दिखाने के लिए। तो इसको इस तरह से रखते हुए आप मेज़र कर लेना। आप जब खड़े होकर देखोगे तो चारों तरफ से आपको कॉर्नर्स दिखाई देंगे। ये साढ़े सात इंच का मार्क किया है मैंने चारों तरफ से, एल शेप में साढ़े सात इंच का मार्जिन लेते हुए मैंने एल शेप में निशान लगा लिया है चारों तरफ से। कट करने के बाद इस तरह का शेप हमें मिल गया है। अब आते हैं सिलने के प्रोसेस में। तो ये जो कटिंग किया था एल शेप में कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए हमें इस तरह से इसको सिल लेना है। जहाँ फ्रेंड्स, जहाँ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा तो प्लीज़ आप लोग एडजस्ट कर लेना, उसे कपड़े से हल्की हल्की कैंची से कटिंग कर देना, वो बिल्कुल एडजस्ट हो जाएगा। और बहुत ही इजी मेथड है और बहुत ही अच्छा कवर, फिटेड कवर तैयार हो जाता है बहुत ही जल्दी। तो इस तरह से मैं इसको सिल लूँगी। अगर आप सोफ़े का कवर बना रहे हो तो आप प्लीज़ कपड़ा इसका थोड़ा सा मोटा लेना। कॉटन की बेडशीट से लोग बनाते तो हैं पर वो ज़्यादा दिन नहीं चलता है, फट जाता है। तो ज़रूरत पड़े तो सिंथेटिक हो या मिक्स हो, प्योर कॉटन चादर आप मत लीजिएगा। ये मैंने सोफ़े के कपड़े का ही मैं बना रही हूँ, मोटा कपड़ा है और बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा बनके। अब मैं सिल लेती हूँ चारों कॉर्नर्स को। चारों कॉर्नर्स सिल लिए हैं मैंने। अब जिस तरह से सलवार का नेफा जोड़ते हैं हम डोरी डालने के लिए, इलास्टिक डालने के लिए, सेम उसी तरह से हमें यहाँ पे फोल्ड कर लेना है। एक इंच का, बहुत ज़्यादा मत चौड़ा लीजिएगा, सिर्फ हमें इतनी पतली सी इलास्टिक डालनी है तो अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। मान लीजिए हाफ इंच की हमारी इलास्टिक है तो एक इंच का हमारा नेफा हो जाएगा और यही जाके गद्दी में पूरा एडजस्ट हो जाएगा, जाके पूरा फिट हो जाएगा पीछे से। तो इस तरह से मुझे डाल लेना है। सेफ्टी पिन की हेल्प से मैं इसमें इलास्टिक डाल लूँगी। पहले पूरा सिल लेती हूँ। ये सिलना शुरू किया मैंने।
ये हमारा कंप्लीट होने सो इलास्टिक वाला कॉर्नर मैंने मोड़ लिया है। अब मैं इसमें इलास्टिक डालूँगी। इलास्टिक डालने से पहले मैं आपको पूरा मेज़र करके दिखा देती हूँ। जैसे ये स्पॉन्ज में ही मैं बता रही हूँ, गद्दी में कंफर्टेबल नहीं रहता। इसको इस तरह से पूरा राउंड लेते हुए अपने सोफे के गद्दी का मेज़रमेंट ले लीजिएगा आप लोग। इस तरह से पूरा आप ले लीजिएगा। ये मेरा कवर रेडी है। अब मैं इलास्टिक का आपको मेज़रमेंट बता दूँगी। ये मैंने गद्दी ड्रॉ की है। टोटल मेरा 84 इंच का पूरा राउंड निकल रहा है, जो भी उसका सोफे की गद्दी का एरिया है, तो जिसका मैं जस्ट हाफ कर दूँगी 42। अगर आपकी इलास्टिक पे डिपेंड है, इलास्टिक बहुत ढीली लग रही हो तो आप 2-3 इंच उससे माइनस भी कर सकते हो। इस तरह की फ्लैट इलास्टिक डालिएगा। मैं सेफ्टी पिन की हेल्प से इलास्टिक डाल दूँगी इसमें। ये हमारा खुला हुआ पार्ट है जहाँ से मैंने इलास्टिक डालने के लिए जगह छोड़ी हुई थी। अब मैं इलास्टिक डालने के लिए सेफ्टी पिन की हेल्प से एक साइड से डालना शुरू कर रही हूँ। इस तरह से हमें सेफ्टी पिन से इलास्टिक डाल लेना है और एक साइड को दूसरी सेफ्टी पिन की हेल्प से सिक्योर कर लेना है ताकि इलास्टिक अंदर ना जाए। इस तरह से मैं यहाँ पे सिक्योर कर लूँगी इसको। अब ये हमारा यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। पूरी तरह इलास्टिक डालने के बाद मैं दोनों को ज्वाइंट कर दूँगी। ज्वाइंट करके हमें नेफे को पूरी तरह से सिल लेना है। अब मैं इलास्टिक को ज्वाइंट कर रही हूँ, दोनों के, दोनों इलास्टिक के मुंह को ज्वाइंट कर लिया मैंने। ये देखिए तरह ज्वाइंट हो गया। अब मैं इस तरह से जो पट्टी है इसको फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ सिल लूँगी। अब ये हमारा कवर जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। अब मैं इसे आपको गद्दी पे फिट करके दिखाती हूँ। ये हमारी सोफ़े की गद्दी है।
इस तरह से मैं एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर को पकड़ते हुए यहाँ से हमें इस तरह से खींच देना है। ये हमारा बैक साइड है और ये हमारा फ्रंट साइड है। अच्छे से कॉर्नर से कॉर्नर मिला दीजिएगा। बहुत ही बढ़िया सा कवर बन गया है फिटेड। अब इस झंझट से मुक्ति मिल गई है जो सोफा कवर खिसकता रहता है, इससे हमें छुट्टी मिल गई है। ये हमारा गद्दी रेडी हो गई है सोफे कवर वाली। बस बहुत अच्छा सा तैयार हुआ है कवर। ये बिफोर है और ये इसका आफ्टर लुक है। सो गाइस प्लीज़ मुझे बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल हुई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.